HELLO ALL, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बढ़िया होगे, खुश होगे अपने अपने घरों में। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज की इस रीडिंग में कि आपके जो पर्सन हैं, ठीक है, आपके जो पर्सन हैं वो कल रात क्या महसूस कर रहे थे आपके लिए, ठीक है। तो कल रात के लिए हम देखने वाले हैं आज की इस रीडिंग में, ठीक है। सो I hope आप सबके साथ रीडिंग रेजोनेट करे। और candle wax reading हम कर रहे हैं अभी, और दोपहर में जो है हम कार्ड रीडिंग करेंगे, ठीक है। उसमें मैं आपको कार्ड से रीडिंग करके दूंगी, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं ये candle wax reading. तो स्टार्ट, चलो आंखें बंद कर लो, अपने पर्सन को याद कर लो। कर लिया याद? ठीक है, चलो फिर करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग, ठीक है। ओके, दिख रहा है आपको या लाइट बंद कर दूं मैं? प्लीज़ गाइड कीजिए। I think नहीं दिख रहा है ना। ओके, सो दिख रहा है अब आपको। चलिए प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए। कल रात इनके पर्सन क्या महसूस कर रहे थे इनके लिए? कल रात, कल रात आपके पर्सन थे एकदम से गुमसुम, यानी कि कल रात जो है ये पर्सन रह रहे थे अकेले अकेले। ये पर्सन मुझे नज़र आ रहा है, इस पर्सन की फीलिंग्स, ये महसूस कर रहे थे अकेलापन। ये पर्सन रात को आ, बहुत सारे जगह बारिश भी हो रही थी और बहुत सारे जगह चांद भी निकला होगा, लेकिन मैं देख पा रही हूँ कि कल ये बैठे थे और बारिश का जो है ना, I think आप लोग बारिश में कभी भीगे हो या फिर ऐसा कोई रोमांटिक समय बताया है, बिताया है जो बारिश के टाइम का था, वो पर्सन जो है आपके याद कर रहे हैं, ठीक है। ये पर्सन वही बारिश देख कर के इनको महसूस हो रहा था कि आप और ये होते हैं तो क्या होता उस टाइम। बारिश का I think आपको बारिश का मौसम आपको पसंद है या फिर आपके पर्सन को बारिश में भीगना, जो कि मुझे नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन है ना काफ़ी सोच रहे थे, काफ़ी महसूस कर रहे थे उस टाइम के पीरियड को जब आप और ये बारिश में एक साथ भीगे होंगे। आप दोनों का वो रोमांटिक सा टाइम जो है ना आपके पर्सन को महसूस हो रहा था, ठीक। आपके पर्सन काफ़ी डूब चुके थे उन यादों में, उन बातों में, उन सिचुएशन में, ठीक है, जिसमें इनको इंजॉय करना था, यानी कि आपके साथ बारिश में भीगना काफ़ी खुशनुमा पल होगा वो इनके लिए। ये पर्सन ये महसूस कर रहे थे। ये पर्सन को महसूस हो रहा था कि काश आप दोनों अभी साथ में होते और एक दूसरे के हाथों में हाथ डाल करके बारिश का मज़ा ले रहे होते, है ना। तो आपके जो पर्सन है बहुत यहाँ पे रोमांटिक भी फील कर रहे थे, बट अकेले अकेले भी थे कि उनका ये सपना सपना ही है, शायद कभी पूरा हो फ्यूचर में, शायद कभी पूरा हो फ्यूचर में, बट अभी तो ये सपना सपना ही है, ठीक है। सो आपके पर्सन का मुझे नज़र आ रहा है, इस पर्सन को महसूस हो रहा था कुछ चीज़ें ऐसी भी जो कि बीते हुए पलों की हैं, बीते हुए पल जो है बहुत याद आ रहे थे इस पर्सन को कल रात, क्योंकि आपकी कोई पिक हो सकती है जो आपने अपलोड की है सोशल मीडिया पे, या फिर जो है कुछ तो ऐसी मेमोरी है जो कि मुझे नज़र आ रही है, जो कि मुझे महसूस हो रहा है कि आपके पर्सन उस चीज़ को जो है ना बार बार याद करके जो है ना आहें भर रहे थे। तकलीफ़ हो रही थी इस पर्सन को क्योंकि वो अब जो है आपके साथ नहीं है, वो आपके साथ रिलेशनशिप में नहीं है, और फिर यहाँ पे इनकी परेशानी और वही तकलीफ़ इनको महसूस हो रही थी, ठीक है। आपके पर्सन को बहुत आ, मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन जो है ना अकेलेपन में बहुत कुछ सोच भी रहे थे आपके लिए, आपके साथ रिलेशनशिप को लेकर के, ठीक। यहाँ पे आ, मुझे टू ऑफ कप्स की एनर्जी जैसा दिख रहा है, जैसे कि दो लोग हैं और एक दूसरे को प्रपोज़ल देने के लिए या फिर एक दूसरे को टाइम देने के लिए, एक दूसरे से बात ना करने पे जो बेचैनी होती है वो मुझे नज़र आ रहा है आपके पर्सन का। आपके पर्सन को आप, आप जब इनसे बात नहीं करते हो तो इनको बेचैनी होती है, वो, वो पर्सन जो है ना ये महसूस कर पा रहे थे, ठीक है, बेचैनी, क्योंकि यहाँ पे बात ना करना बहुत तकलीफ़दायक है, वो भी इस टाइम जब किसी का बर्थडे आ रहा हो, किसी की एनिवर्सरी आ रही हो, या फिर कुछ ऐसा जो कि बहुत ही यादगार है, ठीक। इस टाइम आप लोगों ने जो टाइम स्पेंड किया है वो मुझे नज़र आ रहा है कि इस टाइम को लेकर के जो है ना आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा सोच रहे थे और ये, ये महसूस कर रहे थे। देखो आप, आप दोनों के बीच में काफ़ी दोनों के बीच में काफ़ी मिसअंडरस्टैंडिंग्स आ गई हैं, जिसकी वजह से आपका आपके पर्सन के साथ कनेक्शन नहीं है, जिसकी वजह से आपका आपके पर्सन के साथ जो है यहाँ पे बन नहीं पाता है, ठीक है। और आप दोनों अलग हो, यहाँ पे ये मुझे नज़र आ रहा है। देखो फैमिली इश्यूज़ वगैरह जो भी हैं, लेकिन ये पर्सन को अकेलापन बहुत फील हो रहा था कल। कल ये बहुत अकेलापन फील कर रहे थे, तन्हाई महसूस कर रहे थे, बेचैनी महसूस कर रहे थे, क्योंकि आपसे जुड़ी इनकी यादें हैं, आपसे जुड़ी इनकी बातें हैं जो कि इस इंसान को तोड़ रही थी, ठीक है, जो कि इस इंसान के लिए आ, आसान नहीं है, किसी ऐसे इंसान के लिए आसान नहीं है जो कि अकेला या फिर जो कि आपसे बहुत प्यार करता है, ठीक। इस इंसान के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है आपसे दूर रहना। बहुत यहाँ पे ऐसा दिखता है जैसे कि ये पर्सन KAL RAAT रोए भी हैं महसूस करके, क्योंकि एक होता है ना कि तन्हाई है तो कोई साथी भी तो होना चाहिए ना जिससे हम पूरी सिचुएशन को बता सकें, लेकिन कोई भी नहीं है इनके साथ, अकेले अकेले हैं ये पर्सन। मुझे इनका वो अकेलापन, वो तन्हाई महसूस हो रही है और इनकी वो बेचैनी भी मुझे महसूस हो रही है काफ़ी हद तक, ठीक है। सो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ आपके पर्सन का कि ये पर्सन काफ़ी काफ़ी बेचैन थे, काफ़ी उदास थे ये कल। KAL RAAT इनको मैंने कहा तो कि इनको बेचैनी जो हो रही थी ना, इनके लिए बहुत ज़्यादा वो मुश्किल है, ठीक है। बेचैनी और बेताबी को ठीक आगे ख़त्म करना या फिर आगे कैसे होगा, कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा या क्या होगा, कुछ तो हल निकालना होगा ना। सो इस पर्सन को ये भी फील हो रहा था कि कुछ तो निकालना होगा, कुछ तो हल निकालना होगा, तब जाके जो है ना यहाँ पे सिचुएशन हल होगी, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे मैं जैसा कि देख पा रही हूँ आपके जो कार्ड्स कार्ड्स कह रही हूँ, यहाँ पे जो मुझे एनर्जी मिल रही है जिसके अनुसार से मुझे दिख रहा है कि आपके आपके जो पर्सन है ना, एक आ, कह सकती हूँ कि दिल भारी हो जाता है ना कभी-कभी किसी का, इतना दर्द होता है, इतनी तकलीफ़ होती है कि दिल भारी हो जाता है, तो वही मुझे भारीपन महसूस हो रहा है इनका। दिल भारी, ये किसी से कुछ कह नहीं सकते हैं, किसी से अपनी फीलिंग्स को बता नहीं सकते हैं, क्योंकि इनको लगता है कि शायद मेरी फीलिंग्स को कोई नहीं समझेगा, मेरे इमोशंस को कोई नहीं समझेगा। जब मेरा पर्सन ही मेरी फीलिंग्स, मेरे इमोशंस को नहीं समझ रहा है तो फिर आ, कोई कैसे समझ सकता है, कोई और कैसे समझ सकता है। तो यहाँ पे मुझे जो है ना आपसे जो है इनकी बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस नज़र आ रही हैं, आपको लेकर के इनके दिल दिमाग में बहुत सारी ऐसी एक्सपेक्टेशंस नज़र आ रही हैं जो ये चाहते हैं आपके साथ, ठीक है।
सो इनका मुझे यही नज़र आ रहा है आपके पर्सन का कि कल ये तन्हा थे और तन्हाई में ही इनकी रात कटी है। रात को ये सो भी नहीं पाए हैं क्योंकि आपकी याद बहुत आ रही थी इस पर्सन को, और आपकी याद पता ही है कि जब याद सताए तो क्या होता है, ना नींद आता है ना चैन आता है, और वही बेचैनी सताने लगती है हमें, है ना। तो यहाँ पे वही है कि आपके पर्सन जो है ना बेचैन थे कल रात, और बेचैनी में ही रात कटी है। किसी से बात करने की भी कोशिश कर रहे थे लेकिन ये जो है ना बात भी सॉरी बात भी नहीं कर पाए, ठीक। यहाँ पे क्योंकि दर्द और तकलीफ़, ठीक है, दोनों मुझे यहाँ पे दिख रही है आपके पर्सन की, ठीक है। तो कल रात जो है ना ये आपको बहुत मिस कर रहे थे। ये पर्सन ऐसा भी महसूस कर रहे थे कि क्या किया जाए, आ, क्या मैं शुरुआत करूँ, क्या मैं आगे बढ़ूँ इस रिलेशनशिप में या फिर ना बढ़ूँ, क्योंकि ये पर्सन की चाहत तो रही है आपके साथ आगे बढ़ने की, इस रिलेशनशिप में आगे आने की, और चाहत बहुत ज़्यादा रही है इस पर्सन की। यहाँ पे मैं ये भी देख पा रही हूँ कि ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन अपनी लाइफ में काफ़ी कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं अपनी फैमिली की वजह से हो, या फिर इनकी ऑलरेडी मैरिज हो गई है जिसकी वजह से ये पर्सन कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं अपनी लाइफ में, ठीक है। सो मुझे ये कंप्रोमाइज़ करते हुए ही नज़र आ रहे हैं ज़्यादातर, ठीक। सो कल रात जो है ना इनको वही था कि मन मन शांत नहीं था, मन बेचैन रहा और आपको याद करते रहे, आपकी पिक्स देखते रहे, ठीक है। तो ये रही आपके पर्सन की बात। अब हम करेंगे आपकी बात, आप क्या कल रात महसूस कर रहे थे, ठीक है। सो ये हम आज की इस रीडिंग में देखेंगे कि आप क्या महसूस कर रहे थे, ठीक है। चलो देखते हैं अब कि आप क्या महसूस कर रहे थे कल रात। ओके, जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं वो क्या महसूस कर रहे थे अपने पर्सन के लिए, प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए। आप भी जो है कल रात अच्छे से सो नहीं पाए हो। <laughs> क्लियरली दिख रहा है कि आप भी अच्छे से नहीं सो पाए हो, क्योंकि आपको भी उतनी ही याद आ रही थी जितना कि आपके पर्सन को आपकी याद आ रही थी। कल रात आप बुक्स पढ़ने की कोशिश कर रहे थे, कल रात मूवी देखने की कोशिश कर रहे थे, किसी तरह अपना मन जो है ना भटकाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा था, नहीं हो पा रहा था, आपसे नहीं हो पा रहा था। आप बार बार अपने अपने आप को इधर उधर काम में व्यस्त रखने की कोशिश कर रहे थे, कभी कुछ कर रहे थे, कभी कुछ कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे मुझे नज़र आता है कि नहीं, आपसे नहीं हो पा रहा था। आपके पर्सन की यादें जो है ना आपके दिल और दिमाग में छाई हैं और आप जो है नहीं कर पा रहे हो, ठीक है, आपसे नहीं हो पा रहा है। आप मूव ऑन करने की भी कोशिश कर रहे हो लेकिन आपसे मूव ऑन भी नहीं हो पा रहा है। आप लगातार कोशिशें कर रहे हो लेकिन चीज़ें यहाँ पे क्या हो रही है कि नहीं, यहाँ पे स्टक सी हो गई हैं, ठीक है। यहाँ पे कार्ड्स बताते हैं, कार्ड्स कह रही हूँ <laughs> यहाँ पे जो मुझे महसूस हो रहा है ये दिख रहा है कि यहाँ आपको कल बेचैनी रही है, पूरी रात रही है, और आज सुबह भी जब आप उठे, ठीक है, आज सुबह भी जब आप उठे हो तो यहाँ पे आपको सबसे पहले उसी पर्सन की याद आई है, ठीक है, जहाँ तक कि मुझे नज़र आ रहा है आपके कार्ड्स में, ठीक। सो मुझे यहाँ पे ये नज़र आ रहा है। ओके, सो यहाँ पे ऐसा भी नज़र आ रहा है जैसे कि आपके जो पर्सन, मतलब कि आपको ऐसा फील हो रहा था कि आपके पर्सन भी आपको बहुत याद कर रहे हैं, आपको बहुत मिस कर रहे हैं आपको, क्योंकि बार-बार या तो उनका चेहरा नज़र आ रहा था या उनसे रिलेटेड कुछ ऐसी चीज़ें, उनका नाम दिख रहा था, कुछ ऐसी चीज़ें कहीं ना कहीं जो है ना आपको उनसे रिलेटेड सुनने को मिल जा रही थी, जिससे और ज़्यादा जो है ना आपको महसूस हो रहा था उनके लिए, ठीक है। यहाँ पे आप जो है यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो आप कल रात ये भी सोच रहे थे कि मैं क्या करूँ, मूव ऑन करूँ, वेट करूँ, क्या करूँ, इस बंदे या बंदी का मैं क्या करूँ, है ना। तो आप ट्राई कर रहे थे कल, आपने सोचा कि नहीं मुझे याद ही नहीं करना है, मुझे आगे ही नहीं बढ़ना है इस पर्सन के साथ, क्योंकि ये पर्सन कभी क्लियर नहीं होता है, कभी मेरे लिए स्टैंड नहीं लेता है, तो मुझे जो है ना यहाँ पे आ, आगे बढ़ना चाहिए, ठीक। आपको ऐसा फील हो रहा था कल, आप बार-बार इस पर्सन के लिए जो फील कर रहे थे, अपनी फीलिंग्स को रोकने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन आपसे वो नहीं हो पा रहा था। तो दोनों की फीलिंग्स अगर मैं देखूँ ना तो दोनों ही एक दूसरे को अपनी फीलिंग्स को इग्नोर करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन दोनों ही नहीं कर पा रहे थे, ना आप कर पा रहे थे ना आपके पर्सन कर पा रहे थे। सो दोनों को ही यहाँ पे प्रॉब्लम्स हो रही थी। यहाँ पे मैं देखूँ ना तो आप, आप भी मुझे कुछ उतनी अच्छी एनर्जी में नज़र नहीं आ रहे थे कल। आपको वीकनेस फील हो रही थी, बार बार आपके माइंड में वो पर्सन, बार बार आपके माइंड में वो पर्सन क्यों, है ना, आप ये भी सोच रहे थे। फिर फिर कुछ टाइम के बाद जो है आपके दिल में, आपके मन में आपको महसूस हो रहा था कि अरे मेरा रिलेशनशिप सही हो सकता है, बस मुझे मुझे जो है ना पेशेंस रखने की ज़रूरत है, मुझे किसी की गाइडेंस लेने की ज़रूरत है। आप, आप कहीं ना कहीं आपको ये महसूस हो रहा था कि मुझे गाइडेंस चाहिए, मुझे गाइडेंस चाहिए। आप नीडी हो रहे हो, ठीक है, इस पर्सन के नीडी हो रहे हो। आपको लग रहा है कभी-कभी कि नहीं मैं उसके बिना रह नहीं सकता, रह नहीं सकती, मुझे वो चाहिए तो चाहिए, चाहे कुछ भी हो, मुझे वो मेरा पर्सन चाहिए तो चाहिए, ठीक है। सो इस तरह की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है आपके लिए, ठीक है। आप इस तरीके से जो है ना आप अपने पर्सन के लिए महसूस कर रहे हो और कर रहे थे, और काफ़ी हद तक आपने पहले से ऐसे काफ़ी हद तक अपने आप को संभाला तो है, बट यहाँ पे अगर मैं देखूँ ना तो आप उतने ज़्यादा नहीं संभल पा रहे हो, उतना ज़्यादा अपने आप पे वर्क नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि आप वर्क कर रहे हो लेकिन बार बार आपको जो है ना कुछ ना कुछ रुकावटों का सामना करना पड़ रहा है, ठीक। तो आ, मुझे आ, यही नज़र आ रहा है आपके लिए कि आपके जो एनर्जी है इसके अनुसार मुझे यही नज़र आ रही है कि आप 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 ये भी महसूस कर रहे थे कि मेरे मेरे रिलेशनशिप में जो भी ऑब्स्टिकल्स आएंगे, जो भी चैलेंजेस आएंगे, उसको मैं भली भांति सामना कर लूँगा, कर लूँगी, लेकिन कब कम से कम पहले सबसे पहले वो तो तैयार हो, ठीक है। क्योंकि जब वही तैयार नहीं होगा पर्सन तो आप करके क्या करोगे, आपको ऐसा फील हो रहा था, ठीक है। आप काफ़ी ज़्यादा अकेलापन महसूस कर रहे थे आप भी, कल आपने भी काफ़ी हद तक अपने पर्सन के बारे में सोचा है, उनको लेकर के महसूस किया है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहा है आपके लिए कि आप जो है ना, आप अपने पर्सन को लेकर के काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो और उनसे भी चाहते हो कि वो भी आपके लिए इसी तरह सीरियस हो जिस तरह आप हो, ठीक है। अब जो है आपको नहीं पता चल रहा है कि आपको क्या करना है, क्या करना चाहिए, क्या राइट होगा, क्या नहीं होगा, ठीक। तो आपको ज़रूरत महसूस हो रही है क्या कि मुझे जो है ना यहाँ पे एंजल गाइडेंस या फिर किसी की गाइडेंस लेने की ज़रूरत है। आप किसी अपने फ्रेंड से बात भी कर रहे हो कि आपको क्या करना चाहिए, इस रिलेशनशिप के लिए क्या करना चाहिए, ठीक है। सो आपको मैं देखूँ ना तो आप काफ़ी ये भी सोचते हुए मुझे नज़र आ रहे हो और ठीक है, यहाँ पे मुझे आप कहीं ना कहीं अपने आप को संभाल भी रहे हो और यहाँ पे आपने कोशिश की थी कल रात को अपने पर्सन से कांटेक्ट करने के लिए, बट फिर आपके हाथ रुक गए क्योंकि पीछे जो चीज़ें हुई हैं उसको लेकर के जो है ना आप आपने बहुत कुछ अपने अंदर सब्र करके रखा है कि नहीं जो होगा देखा जाएगा, है ना। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो आप भी जो है अपने पर्सन के लिए चाहत रखते हो, बट यहाँ पे आप किसी मजबूरी के साथ के कारण से आप इनको जो है ना नहीं ये करना चाहते हो। ये मतलब कि एक होता है ना कि हाँ ज़बरदस्ती, ज़ोर ज़बरदस्ती करना, वो आप नहीं चाहते हो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जो एनर्जी है वो ऐसे ही मिल रही है कि कल रात बेचैनी भी हुई थी, लेकिन आप जो है ठीक है अपने आप को संभाल रहे थे काफ़ी हद तक, ठीक है। सो मुझे ये नज़र आ रहा है।
सो, गाइडेंस हम देखेंगे कि आपको क्या करना चाहिए इस सिचुएशन में, आपको एंजल्स क्या कह रही हैं कि आपको क्या करने की ज़रूरत है, ठीक है। सो चलो प्लीज़ मुझे गाइड कीजिएगा, जो भी मेरे व्यूवर्स देख रहे हैं उनको क्या गाइडेंस देना चाहेंगे आप लोग, क्या करना चाहिए। आप लोग जो गाइडेंस कही जा रही है वो कही जा रही है कि आप लोग मैनिफेस्ट करो, ठीक है, चीज़ों को मैनिफेस्ट करो, क्योंकि आप का अच्छा टाइम अब आने वाला है और आप जो है जो भी विश मांगोगे वो फुलफिल होगी, ठीक है। तो आप अपने रिलेशनशिप के रिगार्डिंग अगर विश मांगना चाहते हो तो बेशक मांगो, क्योंकि यहाँ पे जो एनर्जी है वो बता रही है कि आप जो भी विश मांगोगे, जो भी, ठीक है, वो फुलफिल होगी। और हाँ, सच्चे दिल से मांगनी है विश और आपको पॉजिटिव रहना है जब तक आपकी वो विश फुलफिल ना हो जाए, ठीक है। जो भी विश मांगना है अपने रिलेशनशिप, अपने इसी पर्सन के लिए ही विश मांगनी है तो वो मांगो, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ पे एंजल्स अभी सपोर्ट कर रही हैं, आप आपके साथ अभी एंजल्स हैं, इनकी इनकी गाइडेंस आपके साथ है, ठीक है। और मैं तो हमेशा रोज़ ही देती हूँ आपको एंजल गाइडेंस, तो आप लोग वो गाइडेंस भी देख लिया करो जिनको गाइडेंस की ज़रूरत है, जिनको लग रहा है कि हाँ मुझे आ, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो रोज़ ही मैं आपको गाइडेंस देती हूँ, तो वही गाइडेंस देख लिया करो। तो यहाँ पे मुझे वही सेम गाइडेंस दी जा रही है कि आपको हारना नहीं है, गिव अप नहीं करना है, ठीक है, और अपने लिए स्टैंड लेना है। आप थोड़ा सा जो है ना पॉजिटिव रहो और पॉजिटिव रहने की ज़रूरत भी है, क्योंकि यहाँ पे एंजल्स ये बता रही हैं कि आपके पॉजिटिव रहने से ही चेंजेस आएंगे। अगर आप निगेटिव थिंकिंग भेजते हो तो निगेटिव थिंकिंग से ही जो है ना आपका जो आने वाला फ्यूचर है वो इफ़ेक्टिव होगा। तो आपको मैं यही कहूँगी, मेरी आ, मेरी जो एंजल्स हैं, जो मेरे गाइड्स हैं, वो मुझे बता रहे हैं कि आपको ये करना है, बस ईश्वर के ऊपर सब सौंप दो और अपने आप को पॉजिटिव रखो, ठीक है। जो आ रहा है सामने उसको फेस करो, ठीक है, ना कि डरो। आप अपने अंदर निगेटिविटी आपको नहीं लानी है। एंजल सख्त मना कर रहे हैं कि नहीं, आपको निगेटिव नहीं रहना है, निगेटिव ना किसी के बारे में सोचना है, किसी के बारे में निगेटिव थॉट भी नहीं लानी है, वरना वो निगेटिविटी आपके रिलेशनशिप को इफ़ेक्ट करेगी। क्योंकि हम किसी के लिए अगर बुरा सोचते हैं तो हमारे साथ भी बुरा होता है। तो ना आप किसी के लिए बुरा सोचो, ना जो है बुरी थिंकिंग करो, यानी निगेटिव थिंकिंग करो, ठीक है। तो पॉजिटिव सोचो उसके लिए भी जो आपके साथ बुरा करता है उसके लिए भी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ज़रूरी है क्योंकि आपको आपकी खुशियाँ चाहिए। अगर आपको अपनी खुशियाँ चाहिए, अगर आपको चाहिए कि हाँ आपके रिश्ते में चेंज आए, आपको पॉजिटिव वाइब मिले, आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिले, तो आपको ये करना पड़ेगा, ठीक है। सो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है, आपके एंजल्स, आपके एंसेस्टर्स मुझे जो है यही गाइड कर रहे हैं कि आप जो है थोड़ा सा पॉजिटिव रहो, ठीक है।
सो ये रही आज की रीडिंग, ठीक है। सो मिलते हैं अगली रीडिंग में फिर, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye. <laughs>